हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Rubi's creativity. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ऊन का इस्तेमाल करके हम एक बहुत ही सुंदर सी चीज़ कैसे तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर ऊन ली है और थ्री फिंगर्स पर मैं इस तरह से इसे लपेट रही हूँ। ये देख सकते हैं, पच्चीस तीस बार आप इसे इस तरह से लपेटिए। तो मुझे छोटे साइज़ के फ्लावर्स बनाने हैं, इसलिए मैं थ्री फिंगर्स पर लपेट रही हूँ इसे। और इसे कट कर देते हैं। इसमें से एक छोटा पीस और काट लेते हैं। इसे निकालिए फिंगर से और सेंटर में इसे बाँध दीजिए। अच्छे से नॉट लगा दें इसमें टाइट। तो इस तरह से हमने फ्लावर्स तैयार करने हैं। फाइव सिक्स फ्लावर्स हम इसी तरह से रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमने बाँध दिया इसको। अब हम इसे कट करेंगे। तो इस तरह से इसे साइडों से कट कर दें। तो हम यहाँ पर पॉम पॉम नहीं बना रहे हैं। पॉम पॉम्स के लिए हमें ज़्यादा ऊन की ज़रूरत होती है, ज़्यादा ऊन रैप करनी होती है, बट इस तरह के फ्लावर्स बनाने के लिए ज़्यादा ऊन की ज़रूरत नहीं होगी। अब इसे इस तरह से ओपन करना है, ध्यान से देखिए। इस तरह से इसे ओपन कर लीजिए, फैला दीजिए चारों तरफ ऊन को और इसके बाद इसे गोलाई में कट कर दें। जहाँ पर भी कोई भी पीस आगे की तरफ निकला है उसे आप ट्रिम कर दें और इस तरह से हमारा फ्लावर बनकर तैयार हो जाएगा। तो सेम साइज़ के हमने फाइव सिक्स फ्लावर्स तैयार करने हैं। इसे अच्छे से प्रेस करते हुए दो तीन बार आप इसकी कटिंग करेंगे तो बहुत ही अच्छा सा फ्लावर बनकर आएगा। तो इस तरह से हमने रेड कलर के फ्लावर्स तैयार किए हैं। हम इसमें रेड और ग्रीन का कॉम्बिनेशन करके एक बहुत ही सुंदर सी वॉल हैंगिंग तैयार कर रहे हैं। ये देखिए, सारे फ्लावर्स हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हमने एक कार्डबोर्ड लिया है, कोई भी थिक या थिन कार्डबोर्ड आप ले सकते हैं। एक प्लेट रखी है इसके ऊपर और सर्कल बना दिया है मैंने इसमें। और छोटे साइज़ की प्लेट लेनी है, आपने बहुत बड़े साइज़ की प्लेट नहीं लेनी है। तो जो सर्कल हमने ड्रॉ किया था उसको कट कर लेते हैं इस तरह से। अगर कार्डबोर्ड थिन है तो आप इसे चिपका लें, डबल कार्डबोर्ड लेकर के आप इसे तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, बीच में मैं एक और सर्कल ड्रॉ कर रही हूँ, इसे भी हम काट कर सेपरेट कर देंगे। तो इसमें से हमें एक रिंग निकल कर आ, मिल जाएगा। तो इस तरह से हमें एक कार्डबोर्ड का रिंग चाहिए। तो लाइन के ऊपर कट लगा दिया है और ये एक रिंग निकल कर आ गया है। इसे हमने कवर कर दिया है ग्रीन कलर के रिबन से। आप चाहें तो इसे ऊन से भी कवर कर सकते हैं। इसके बाद हमने एक नेट का पीस लिया है। कोई पुराना फैब्रिक आपके पास पड़ा हो आप उसे ले सकते हैं इसके लिए। नेट का दुपट्टा आपके पास है वो ले सकते हैं।
और इसके बाद हमने रिंग के ऊपर ग्लू लगा दिया है और कपड़े को प्लेन सरफेस पर फैलाया है और रिंग को इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे, इसे प्रेस कर दें और ये इसके ऊपर चिपक जाएगा। उसके बाद हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। ये देखिए, ध्यान से आप कट करें इसे, अंदर ही अंदर, बाहर ना निकला रहे। तो इस तरह से हमने इसे कट करना है। तो इस तरह से दिखाई दे रहा है पीस। अब हमने ऊन ली है और इसे हमने इस तरह से कट किया है। इसे बराबर में फैला दें कि कार्डबोर्ड के ऊपर रख करके आपने इस तरह से फैलाना है और हमने ग्लू लगाया है और रिंग के ऊपर और इस तरह से इसके ऊपर रख दें। ये देखिए, और इसके बाद फिर से इसे कॉम कर सकते हैं। थोड़ी सी ऊन हमें और चाहिए इसके लिए, ये कम पड़ेगी, इसलिए हमने थोड़ी सी ऊन और ली है और उसे भी इसी तरह से कार्डबोर्ड के ऊपर फैला दिया है। रिंग के ऊपर हमने ग्लू लगा दिया है और जो पहले से ऊन हमने लगा रखी थी उसको सेंटर में रखते हुए इस तरह से हमने इसे चिपकाना है। तो इसका काफ़ी अच्छा हिस्सा कवर हो चुका है। ऊन को अच्छे से फैला दें, प्रेस करें इसे और ये देखिए पीछे की तरफ से ये पूरी तरह से चिपक जाना चाहिए। अगर कोई पीस रहता है तो आप बाद में ग्लू लगा करके इसे चिपका सकते। ये देखिए एक्स्ट्रा ऊन को आप इस तरह से कट करके निकाल सकते हैं। तो इस तरह से एक बहुत ही सुंदर सी वॉल हैंगिंग बनकर तैयार होगी ऊन की हेल्प से। बस आपने कलर कॉम्बिनेशन का ध्यान रखना है, कॉम करें इसे अच्छे से। और ये देखिए मिक्स हो गए हैं ये दोनों कलर्स, तो ये शेडिंग में लग रहा है। और इसके बाद हमने इसे एक ट्रायंगल शेप देते हुए इस तरह से कट करना है। एक्स्ट्रा ऊन को कट कर दिया है और अब आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर दिख रहा है ये। और अब हम बिल्कुल सेंटर में पीछे की तरफ इसे हैंग करने के लिए एक लूप बना करके उसे चिपकाएंगे। तो ऊन का पीस ले सकते हैं, रिबन का कोई भी पीस आप ले करके एक लूप बना करके चिपका दीजिए। इससे हम इसे वॉल पर हैंग कर सकते हैं। बचे हुए पीस को चिपका देते हैं। तो कटिंग कर दी है इसकी और ये ड्राई हो चुका है। अब मैं इसे आगे से दिखाती हूँ आपको, इस तरह से दिखाई दे रहा है ये। और जो फ्लावर्स हमने शुरू में बनाए थे उनको हमने ऊपर की तरफ इस तरह से अरेंज करना है। तो देख सकते हैं रेड ग्रीन का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लग रहा है और आप इसे वॉल पर जहाँ पर भी लगाएंगे ये बहुत ही सुंदर दिखने वाला है। पहले आपने सारे फ्लावर्स को अरेंज कर लेना है और उसके बाद ग्लू लगा करके एक एक फ्लावर को उठाते जाइए और उसी जगह पर चिपकाते जाइए। ये देखिए इस तरह से हमने फ्लावर्स को चिपका दिया है।
तो ये पीस हमारा इस तरह से दिखाई दे रहा है। और इसके बाद मैंने थोड़े से मोती लिए हैं, उनको भी चिपका दिया है। फ्लावर्स के ऊपर भी चिपकाए हैं और नीचे की तरफ भी बराबर स्पेस रखते हुए मोती लगा दिए हैं। और ये हमारी वॉल हैंगिंग बन करके तैयार हो गई है। तो इसे पूरा मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, एक बार फिर से इसे कॉम करते हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर दिख रही है ये। तो इसे हमने वॉल के ऊपर लगा दिया है और अब आप देख सकते हैं कैसी दिख रही है ये। तो इस तरह की वॉल हैंगिंग बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपके घर में किसी भी तरह की कोई भी पुरानी ऊन पड़ी है, बची हुई ऊन पड़ी है, तो आप उसे फेंकिए मत। इस तरह की वॉल हैंगिंग बनाने के लिए आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या नई ऊन लाकर भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ऊन इसमें नहीं लगेगी और जो भी मटेरियल इसमें इस्तेमाल हुआ है वो आसानी से आपको घर पर ही मिल जाएगा। जो नेट का फैब्रिक मैंने इस्तेमाल किया है, आप उसकी जगह पर नेट की कोई चुन्नी आपके पास पड़ी है उसे लगा सकते हैं या कोई सुंदर सा फैब्रिक आपके पास पड़ा है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं अंदर लगाने के लिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सिर्फ रिंग की हेल्प से और ऊन की हेल्प से भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। इस तरह की वॉल हैंगिंग्स आप मार्केट से परचेज करेंगे तो काफ़ी महंगी पड़ती हैं, बट आप चाहें तो घर में ही अवेलेबल सामान से आप इन्हें बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और अपने घर की दीवारों की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। ये था आज का वीडियो। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें।
इसके अलावा मेरा एक और चैनल है जारा क्रिएशंस, तो उसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहां जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा फेसबुक पेज, मेरा इंस्टाग्राम पेज भी फॉलो करें। Thanks for watching.